Talk about lymphatic system. अब बच्चा ह्यूमंस के केस में दो टाइप के फ्लूइड प्रेजेंट होते हैं अंदर, एक तो होता है blood and another one is lymph ठीक है? तो उस लिम्फ के लिए बच्चा lymphatic सिस्टम होता है। अगर आपसे नॉर्मली बात की जाए कि what is lymphatic system तो बच्चा this is a system which have a lymph vessels and you can say lymph glands ठीक है? In the human body which आप कह सकते हो transport the liquid that is lymph from the uh, different parts of the body to the blood circulatory system. Clear है? अगर मैं इसको सिंपली लिखूं तो it is what a system ठीक है कंटेन लिम्फ वेसल्स जैसे वहाँ ब्लड वेसल्स होती थी ना, यहाँ पे लिम्फ वेसल्स होती हैं, ठीक है एंड लिम्फ ग्लैंड्स ठीक है ग्लैंड्स की जगह आप नोट्स भी लिख सकते हो, ठीक है इन द ह्यूमन बॉडी ठीक है विच हेल्प टू आप कह सकते हो ट्रांसपोर्ट लिम्फ ठीक है, ये मैं आपको बाद में बताती हूँ लिम्फ क्या है, ठीक है लिम्फ को ट्रांसपोर्ट करते हैं from the body to the blood circulatory system. Clear है? तो lymphatic सिस्टम क्या है बच्चा? एक ऐसा सिस्टम जिसमें बहुत ज़्यादा लिम्फ वेसल्स हैं और लिम्फ ग्लैंड्स हैं जो कि क्या कर रहे हैं, जो कि लिम्फ को ट्रांसपोर्ट कर रहे हैं बॉडी टिश्यू से ब्लड सर्कुलेटरी सिस्टम में। क्लियर है बच्चा? अब बेसिकली ये लिम्फ क्या है बच्चा? लिम्फ कुछ नहीं है, ये एक आप कह सकते हो एक वाइट कलर का फ्लूइड है जिसके पास बेसिकली क्या है, वाइट ब्लड सेल्स, स्पेशली कौन से वाले, लिम्फोसाइट्स, ठीक है, जो कि क्या करते हैं बच्चा, जो कि ब्लड के अंदर जो भी बैक्टीरिया होते हैं ना उनके ऊपर अटैक करते हैं। Clear? So what is lymph? This is, it is white colour fluid. आप फ्लूइड नहीं लिखना चाहते तो वर्ड लिख सकते हो लिक्विड, ठीक है, having W B Cs, W B Cs आप जानते हैं, मैं वाइट ब्लड सेल्स की बात कर रही हूँ। स्पेशली कौन बच्चा, उसका कौन सा हिस्सा, लिम्फोसाइट्स, क्योंकि डब्ल्यू बी सीज के भी फर्दर आप जानते हो टाइप्स थे, ठीक है, तो उसमें से कौन से मेन वाले, लिम्फोसाइट्स, ठीक है। और लिम्फोसाइट्स क्या है, the cells that attack on bacterias, ठीक है, इन द ब्लड। तो ये तो काम की चीज़ है, है ना। सो, वैसे अगर आप बात करोगे ना इस पूरे सिस्टम की, ठीक है, इसमें शॉर्ट फॉर्म में लिख रही हूँ एल एस, ठीक है, it consist many things actually, ठीक है। जैसे कि मैंने एक चीज़ लिखी दैट इज़ लिम्फ वेसल्स। इसके अलावा जैसे वहाँ पे ब्लड कैपिलरीज थी ना, यहाँ भी क्या होंगी, लिम्फ कैपिलरीज, ठीक है। और क्या होंगे बच्चा, लिम्फ ग्लैंड्स लिख लो या नोड्स, ठीक है। And one more that is lymph, जिसको वो ट्रांसपोर्ट करने वाले हैं। अब बच्चा इसको हम पढ़ क्यों रहे हैं, क्या काम है इसका, ठीक है। तो इसका फंक्शन क्या है बच्चा, फर्स्ट थिंग तो ये जो है ये बॉडी में आप कह सकते हो, अ, फैट्स को अब्जॉर्ब करवा देता है, ठीक है, with the help of lymph vessels, ठीक है, in the intestine, small intestine में, ठीक है। So first function, fats are absorbed by lymph vessels in intestine, ठीक है। सेकंड वन बच्चा आप कह सकते हो, जैसे कि मैंने बोला कि मेनली लिम्फ के पास क्या है बच्चा, लिम्फोसाइट्स। सो आप कह सकते हो इट प्रोवाइड, आप कह सकते हो, अ, इम्यूनिटी, ठीक है, क्योंकि जो लिम्फोसाइट्स थे वो अटैक कर रहे थे बैक्टीरिया के ऊपर, उनको मारने के लिए, ठीक है। तो मतलब ये हमें इम्यूनिटी प्रोवाइड करने वाले हैं थ्रू, किसके थ्रू बच्चा, लिम्फोसाइट्स, है ना, बाय प्रोड्यूसिंग, क्या प्रोड्यूस करके, एंटीबॉडीज। क्लियर है, ठीक है। वन मोर बच्चा आप कह सकते हो कि it also supply the digested food and oxygen to the various parts of the body, ठीक है। Supply oxygen and digested food to the various parts of body. Clear है, ठीक है। और ऑल्सो रिमूव वेस्टेज, ठीक है, लाइक डेड सेल्स। क्लियर है, ये फंक्शन है इसका। क्लियर। तो बेसिकली हमारी बॉडी में दो फ्लूइड होते हैं, मैंने ये पहले भी कहीं डिस्कस किया था कि ह्यूमन बॉडी में दो फ्लूइड होते हैं, first one is blood and second one is lymph. Clear. और बच्चा इसके साथ ही आपका ट्रांसपोर्टेशन वाला जो टॉपिक है लाइफ प्रोसेसेस का वो फिनिश होता है। ओके।